Infosys एक मशहूर सॉफ्टवेयर कंपनी है। इसके संस्थापक Narayana Murthy है। वह एक साधारण व्यक्ति थे जिन्होंने कड़ी मेहनत की और अब विश्व प्रसिद्ध हो गए हैं। उनकी पत्नी सुधा मूर्ति है। वह लेखिका है और कई व्याख्यान देती है। ये दोनों आई I T Kanpur में एक डिस्कशन कर रहे थे और अपने अनुभव साझा कर रहे थे। श्री मूर्ति ने कहा, उस दिन मैं लंदन से आ रहा था और मेरे बगल वाली सीट पर kareena kapoor बैठी थी। इतने सारे लोग उनके पास आए और हेलो कहा। उसने प्रतिक्रिया देने की भी जहमत नहीं उठाई। मैं थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ। उसने पूरी तरह से सभी को नजरअंदाज कर दिया। जो भी मेरे पास आया मैं खड़ा हो गया और हमने आधे एक मिनट तक बात की। वे बस यही उम्मीद कर रहे थे। मैं तो बस उनकी खुशियां लौटा रहा था। मुझे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि वह अपने प्रशंसकों को नजरअंदाज कर रही थी। इसी बातचीत के दौरान सुधा मूर्ति ने उन्हें टोकते हुए कहा, उनके लाखों प्रशंसक हैं, वह थक गई होगी। उन्होंने आगे कहा, मूर्ति, एक संस्थापक, एक सॉफ्टवेयर व्यक्ति को शायद दस हजार मिलेंगे, लेकिन एक फिल्म अभिनेता को दस लाख मिलेंगे। वो थक गई होगी। उन्हें खूब तालियां मिली और सभी ने उनकी बात पर सहमति व्यक्त की। लेकिन इसके बावजूद श्री मूर्ति ने कहा, नहीं, मुद्दा ये है कि जब कोई स्नेह दिखाता है तो आप उसे वापस भी दिखा सकते हैं।
एक साधारण नमस्ते पर्याप्त होगा। चाहे आप कितने भी तनाव में क्यों ना हो, कम से कम मुस्कुरा तो सकते हैं। ये भी संभव नहीं है। इतना अहंकार अच्छा नहीं है और मैं इससे सहमत नहीं हूँ। अपने प्रशंसकों को संबोधित करने और नमस्ते कहने से आपके अहंकार को कम करने में मदद मिलेगी। कुछ उनसे सहमत थे तो कुछ उनसे सहमत नहीं थे। क्या आपको लगता है कि ये उसका अहंकार था? आप क्या सोचते हैं? Narayana Murthy और उनकी पत्नी दुनिया भर में यात्रा करते रहते हैं और अपने अनुभवों को साझा करते रहते हैं। जब वह विदेश यात्रा करती है तो हमेशा अपने साथ भोजन और बर्तन का एक बैग ले जाती है। लंदन से बेंगलुरु की उड़ान में उन्होंने सलवार कमीज पहनने के लिए अभिजात्य वर्ग की कृपालुता का सामना करने के बारे में भी बात की थी। उन्होंने सभी कमेंट्स को नज़रअंदाज कर दिया और जैसा चाहे वैसा किया। ये इस जोड़े द्वारा साझा की गई एक और कहानी थी।